बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपको स्टॉप लिमिट, स्टॉप लॉस और ओसीओ लगाने का तरीका मैं बताऊंगा। यानी कि जितने भी इनकी लिमिट हैं, सेल लिमिट होगी, स्टॉप लिमिट हो गया, ओसीओ लगाना, इनके बारे में बताऊंगा। तो जो ओसीओ है, ओसीओ सिर्फ सेल में इस्तेमाल होगा। ओसीओ कहाँ पे इस्तेमाल होगा? सिर्फ सेल में। और जो लिमिट वगैरह है वो आप बाय में भी लगा सकते हो और सेल में भी, दोनों में इस्तेमाल करते हो। लेकिन जो ओसीओ ऑर्डर है वो सिर्फ आप सेल लिमिट में इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं इसको लगाने का तरीका और आपको प्रैक्टिकली दिखा रहा हूँ, इंशाल्लाह आप उम्मीद है इसको समझ लेंगे और पिक कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं मार्केट में जाता हूँ। मैं आपको फर्स्ट आपको सेल ऑर्डर और सेल ऑर्डर लगाना और सेल लिमिट लगाना ये आपको क्लियर कर देता हूँ। उसके बाद मैं ओसी ऑर्डर के बारे में बताऊँगा कि ओसी ऑर्डर किस तरह लगाना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं मार्केट में। तो डोगी कॉइन को ही पकड़ लेते हैं जी, डोगी कॉइन पे क्लिक कर देते हैं जी। अब अब मैंने बाय कर डो, डोगी कॉइन आया हुआ है सिक्सटी फोर पे, सिक्सटी फोर पे आया हुआ है और मैं बोलता हूँ डोगी कॉइन फिफ्टी वन पे जाए तो मेरा बाय हो जाए। यानी कि ये सिक्सटी फोर पे है, जब नीचे जाए तो मेरा ऑटोमेटिक बाय हो जाए। तो इसके लिए मैं बाय लिमिट लगाऊंगा। अभी है सिक्सटी फोर पे, मैं चाहता हूँ जब ये फिफ्टी टू पे या फिफ्टी पे जाए तो मेरा बाय हो जाए। तो मैं बाय पे क्लिक करूँगा और लिमिट पे क्लिक कर दूँगा। यहाँ पे ऊपर मैं लिमिट पे क्लिक कर दूँगा और यहाँ पे प्राइस दे दूँगा फिफ्टी टू, फिफ्टी पे लगा लेते हैं। ये ले, ठीक है जी। इस तरह करने के बाद इसको बाय पे क्लिक कर देंगे, लिमिट पे लगा के बाय पे क्लिक कर देंगे तो नीचे ये ओपन ऑर्डर में आपका ऑर्डर लग जाएगा। जब ये बाय पे क्लिक करेंगे तो ओपन ऑर्डर में ऑर्डर लग जाएगा। अभी इसकी प्राइस चल रही है सिक्सटी, सिक्सटी फाइव हो गई है। मैंने बोला है जब ये फिफ्टी पे जाए, फिफ्टी पे जाए तो मेरा जितना पैसे यूएसडीटी में पड़े हैं सताईस यूएसडीटी, तो ये पूरा बाय हो जाए। तो यानी कि इसका मतलब ये है, अभी डोगी कॉइन है, अभी डोगी कॉइन है सिक्सटी सिक्स पे, तो मैंने यहाँ पे लगा दिया अपना बाय लिमिट। जब यहाँ पे आए फिफ्टी वन पे तो मेरा बाय हो जाए। तो जब यहाँ पे आएगा तो मैंने वो लिमिट लगाई होगी तो ऑटोमेटिक बाय होगा। अब मैं आपको लगाना सिखाता हूँ सेल लिमिट, यानी कि अगर, यानी कि अभी तो यहाँ पे मैंने बाय बाय लिमिट लगा दिया। अब मैं बोलता हूँ कि जब ये टॉप पे जाए, सेवेंटी पे जाए, सेवेंटी थ्री पे, सेवेंटी थ्री पे जाए तो मेरा खुद ब खुद सेल हो जाए, यानी कि मुझे देखना ना पड़े। तो मैं सेल में आऊँगा और सेल में फिर लिमिट सेलेक्ट करूँगा, सेल में लिमिट सेलेक्ट करूँगा। अब मैंने क्या करना है, यहाँ पे सेवेंटी थ्री लगा देना है। सेवेंटी थ्री लिख के लिमिट ऊपर सेलेक्ट हो और इस पे सेल पे क्लिक कर दूंगा। फिर मेरा इसी तरह जैसे ये मेरा देख रहे हैं ओपन ऑर्डर में ये ऑर्डर लग जाएगा, ओपन ऑर्डर में, ओपन ऑर्डर में ऑर्डर लग जाएगा। जब ये सेवेंटी थ्री पे जाएगा तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। अब आपको बाय लिमिट लगाना और सेल लिमिट लगाना दोनों आ गया होगा, ठीक है। अब ओसीओ कैसे लगाना है? ओसीओ सिर्फ सेल लिमिट पे लगता है, ओसीओ सिर्फ सेल लिमिट पे लगता है। वो किस तरह लगाना है, सबसे पहले अपने आना है सेल पे, और सेल पे आने के बाद ओसीओ पे क्लिक कर देंगे, ओसीओ पे क्लिक कर देंगे। अब इसमें आपके पास पहले शो हो रहा होगा प्राइस, फिर स्टॉप प्राइस, फिर लिमिट और फिर अमाउंट। अब इन चारों का मतलब क्या है वो भी मैं बताता हूँ। ये सिर्फ सेल लिमिट में इस्तेमाल होने वाली चीज़ है, सिर्फ सेल लिमिट में ओसीओ। ओसीओ का मतलब ये है कि वन ऑर्डर कैंसिल और वन वन यानी कि एक्टिव, वन ऑर्डर कैंसिल और वन एक्टिव। ओसीओ का मतलब ये है कि आपने दो ऑर्डर लगाए हैं, एक कैंसिल हो जाए और एक लग जाए, एक कैंसिल हो जाए और एक लग जाए। अभी डॉगी की प्राइस आप देख रहे हैं सिक्सटी सिक्स चल रही है, छियासठ चल रही है। मैं बोलता हूँ जब ये सात हज़ार का हो, मैं बोलता हूँ जब ये सत्तर पे पहुँचे, सत्तर पे पहुँचे तो ये मेरा सेल हो जाए, ठीक है। और फिर मैं बोलता हूँ अगर ये सिक्सटी सिक्स प्राइस चल रही है, अगर ये फिफ्टी पे आता है, फिफ्टी पे आता है तो मेरा फोर्टी नाइन पे सारा माल सेल कर दो, समझ गए। और नीचे अमाउंट मैं पूरी कर दूंगा, पूरी हंड्रेड परसेंट। यानी कि लिमिट वाली जगह पे वो प्राइस लिखनी है जो ऊपर आपको लगता है कि वहाँ तक जाएगा, वहाँ पे अगर टच करेगा तो ये नीचे वाले ऑर्डर कैंसिल हो जाएंगे, ऊपर वाला आपका सेल हो जाएगा। अगर ये नीचे आता है तो नीचे कहाँ तक आता है, नीचे पचास हज़ार पे टच करता है तो मैंने नीचे लिखा हुआ है कि उनचास हज़ार पे मेरा सारा सेल हो जाए। ये आपको क्लियर हो गया। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, ओसीओ का मतलब ये है कि वन ऑर्डर एक्टिव और वन कैंसल। लिमिट में वो प्राइस देनी है, लिमिट में मैंने इसकी प्राइस छियासठ चल रही है, मैंने बोला जब ये सत्तर पे जाए तो सेल हो जाए। सत्तर पे नहीं जाता ये तो नीचे जाने लग जाता है। तो फिर मैंने इनको बोला है कि जब ये पचास पे टच हो तो उनचास पे मेरा सारा माल बेच दो, यानी कि ये पचास पे टच होता है तो उनचास पे सारा माल सेल हो जाएगा।
तो ओसीओ सिर्फ सेल में इस्तेमाल होता है। जब अगर पचास पे आता है और उनचास पे मेरा माल सेल होता है तो, तो ऊपर वाला ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। जब ये ऊपर जाता है सत्तर पे जा चला जाता है तो नीचे वाला कैंसिल हो जाएगा, ऊपर वाला एक्टिव हो जाएगा। यानी कि ये एक बहुत अच्छा ऑर्डर सिस्टम है, एक बहुत अच्छा ऑटो सिस्टम है। यानी कि आप दो ऑर्डर लगा देते हो। अगर आपका आप बोलते हो कि वहाँ तक जाए ऊपर, जैसे आप फॉर एग्जांपल मुझे बोल देते हो हमज़ा भाई मैंने गंदम की एक बोरी ली है हज़ार की, जब अगर पंद्रह सौ पे जाए तो मेरी सेल कर देना, अगर नीचे आती है तो आप ना हज़ार की बजाय नौ सौ पे आती है तो मेरी सेल कर दें, ज़्यादा नुकसान ना हो, थोड़े नुकसान में मैं बच जाऊँ, बस इतना। उम्मीद है सब लोगों को समझ आ गई होगी। जिनको समझ नहीं आई वो मुझे इधर कमेंट कर सकते हैं यूट्यूब पे, व्हाट्सअप और टेलीग्राम में भी क्वेश्चन कर सकते हैं। ओके जी, सलाम अलैकुम।